हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से Berger Paints की, क्योंकि ऊपर के लेवल से फिर से फिसलता हुआ नजर आ रहा है और एक नीचे जो सपोर्ट जोन है उसके पास फिर से आता हुआ नजर आ रहा है। तो उसके ऊपर डिस्कस करेंगे कहाँ ये सपोर्ट ले सकता है, किस टाइप के इसके लेवल्स बनते हैं, स्ट्रेंथ कैसी है और इसके अंदर क्या जो रजिस्टेंसेज हैं वो फेस कर रहा है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले वीकली चार्ट हमने लगा रखा है और वीकली चार्ट पर देखिए 34 के आसपास की आरएसआई है, यानी हमें 60 की चाहिए तो उससे काफ़ी कम है। और यहाँ पर देखिए जो स्टॉक था इन्हीं लाइंस के बीच में चलता हुआ आपको नज़र आएगा कि स्टॉक जो है इन दो तीन लाइंस के बीच में ही पहले काफ़ी इसने काम किया। आप देखेंगे काफ़ी साल जो है यहाँ पर एक बेस बना हुआ था और ऊपर के लेवल पे देखें तो यहाँ पर एक रजिस्टेंस था, इन दो लाइंस के बीच में स्टॉक चलता हुआ नजर आ रहा था। बीच की लाइंस हमने इसलिए ड्रॉ की है क्योंकि स्टॉक जो है बीच में काफ़ी बार रजिस्टेंस और सपोर्ट्स भी लेते हैं। जो तीन लाइंस आप देख रहे हैं ये 2016-17 के आसपास से हैं और 2020 के आसपास तक ये कंटिन्यू रही हैं। तो यही लाइंस अगर हम इनको आगे एक्सटेंड करें इन तीनों तीनों लाइंस को, तो आप देखेंगे पहले बाद में भी इन्हीं लाइंस के ऊपर स्टॉक ने जो है रिएक्ट किया। आप देखिए यहाँ पर बाउंस बैक किया इसी लाइन के साथ में, फिर स्टॉक नीचे आता है तो यहाँ पर इसने इसी लाइन से बाउंस बैक करके ऊपर तक गया है। तो अभी स्टॉक जो है ऊपर की लाइन के आसपास ही सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है, बट अगर इसको ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है नीचे की लाइंस पे भी आ सकता है। तो इन दोनों को हम स्टडी करना चाह रहे हैं कि इन दोनों ही लाइंस की क्या इंपॉर्टेंस है। जैसे मैंने आपको समझाया 34 की आरएसआई काफ़ी कम है। अगर इसी को देखें थोड़ा सा मंथली चार्ट के ऊपर, तो मंथली चार्ट पे देखिए पूरा चार्ट पैटर्न आपको इस टाइप से दिखाई देगा और इन दो, दोनों तीनों लाइंस की इंपॉर्टेंस भी आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि यहाँ पर जो स्टॉक है काफ़ी मल्टीपल टाइम्स इसने मंथली कैंडल्स इसके ऊपर बनी है, इनके लो इनके ऊपर बने हैं और यहाँ पर जो स्टॉक है एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा था काफ़ी सालों तक। जब इसे ब्रेकआउट किया तब स्टॉक ऊपर गया है और ऊपर से जब रिट्रेस हुआ है तो इसी लाइन के ऊपर जो है स्टॉक ने फिर सपोर्ट लिया और अभी भी इसका सपोर्ट जो लास्ट कैंडल है इसके ऊपर ही बनता हुआ नजर आया। तो स्टॉक फिर से इसी लाइन के आसपास आता हुआ नजर आ रहा है। मंथली चार्ट पे भी देखिए 43 के आसपास की आरएसआई है, यानी आरएसआई यहाँ पर भी काफ़ी कम है, हमें 60 का आरएसआई चाहिए होती है मंथली और जो वीकली चार्ट है उसके ऊपर। डेली चार्ट पे देखिए इस टाइप से स्टॉक आपको पूरा का पूरा दिखाई देगा। और जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो लाइंस हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइंस हैं, यहाँ पर स्टॉक काफ़ी रिएक्ट कर भी रहा है आप देखिए। और आ, सबसे पहले आपको नज़र रखना है, यहाँ से स्टॉक बाउंस बैक जरूर किया था, बट ऊपर के लेवल्स के ऊपर जो आपको नज़र रखना है वो इसकी जो क्लोजिंग है वो लगभग 624 से 625 के ऊपर की क्लोजिंग हमें चाहिए। तो आप देखेंगे ये जो एरिया है पूरा का पूरा पहले एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा था। अब देखिए काफ़ी बार इसने यहाँ सपोर्ट लिया है और ऊपर जाते समय स्टॉक यहाँ रेजिस्टेंस ही फेस कर रहा है। तो ऊपर की क्लोजिंग हमें चाहिए 624-25 के आसपास की, उसके बाद ये स्टॉक जो है फिर से ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। नीचे के लेवल पे आपको 570-71 के आसपास नज़र रखनी है। अगर इसको ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है 530 रुपये के आसपास के भी लेवल दिखा सकता है, यानी इस लाइन के आसपास स्टॉक पहुंचता हुआ नजर आ सकता है। तो ऊपर के लेवल 624 पे नज़र रखिए, 624 को क्रॉस करता है तो एक अच्छा मोमेंटम क्रिएट कर सकता है। नीचे के लेवल अभी 570 के ऊपर सपोर्ट ले सकता है और हो सकता है स्टॉक वहाँ से फिर घूमता हुआ नजर आए, बट अगर वहाँ से नहीं घूमता और उसे ब्रेक करके नीचे की तरफ क्लोजिंग देता है तो स्टॉक 530 526 के आसपास के लेवल दिखा सकता है।
डेली चार्ट पे देखिए 37 के आसपास की आरएसआई है, हमें डेली चार्ट पे 50 की आरएसआई चाहिए होती है, तो यहाँ पर भी स्ट्रेंथ थोड़ी कम है। स्टॉक अभी टोटली डाउन ट्रेंड के अंदर है, तो अभी थोड़ा सा इसे अवॉइड अवॉइड करके चलना चाहिए। एक जगह जब स्टेबल होना स्टार्ट हो या कंसोलिडेट करना स्टार्ट करे या एक ब्रेकआउट देना स्टार्ट करे और या फिर स्ट्रेंथ आनी चार्ट के अंदर स्टार्ट हो, उसके बाद ही हम इसे कंसीडर करेंगे। तो इन लेवल्स के ऊपर ध्यान रखिए। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो बिल्कुल स्टॉप लॉस लगा के ट्रेडिंग कीजिए, और अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, स्टॉक अच्छा है, नीचे के लेवल पे थोड़ा सा कंसोलिडेट होने के बाद ही इसे हमें अकोमुलेट करना है। तो आप खुद दे सकते हैं, थोड़ा सा डाउन ट्रेंड में है स्टॉक, जब इसके अंदर थोड़ी सी स्ट्रेंथ आनी स्टार्ट हो तभी हम इसे कंसीडर करेंगे। Thank you, धन्यवाद।